So is English and some sentences. Sentences जहाँ पर रोका जा रहा है कि मजाक बनाना बंद करो, खेलना बंद करो, हंसना बंद करो, रोना बंद करो, इस तरह के सेंटेंसेस सिंपल होते हैं। स्टॉप प्लस वर्ब में आईएनजी लगेगी और फिर हमारा रिमेनिंग सेंटेंसेस सिंपल सा बन जाता है। जैसे उसका मजाक बनाना बंद करो, स्टॉप मेकिंग, मेक में आईएनजी लगा है, मेकिंग फन ऑफ हिम। झूठ बोलना बंद करो, स्टॉप लाइंग। बकवास करना बंद करो, स्टॉप टॉकिंग नॉनसेंस। मुझे घूरना बंद करो, stop staring at me. Staring के साथ जो प्रीपोजिशन है वो एट यूज़ की जाती है। मोबाइल चलाना बंद करो, कॉमन प्रॉब्लम सभी की, स्टॉप यूजिंग, यूज़ में आईएनजी लगेगा, यूजिंग मोबाइल। हंसना बंद करो, हंसने के लिए लाफ का यूज़ किया जाता है, ये आप खुद बना सकते हैं, सिंपल है। नेक्स्ट इस तरह के सेंटेंसेस देखें तो वर्ड हमारा होता है सुनसान। सुनसान के लिए हम यूज़ करते हैं सेक्लूडेड का, सेक्लूडेड, सेक्लूडेड, सुनसान। वह एक सुनसान जगह पर रहता है, ये हमें बोलना हो इंग्लिश में तो सिंपल सा रहता है, प्रेजेंट इंडेफिनिट टेंस में है। सेंटेंस उसी टेंस में बनेगा, जो टेंस होगा उसमें सेंटेंस जो है हमारा बन जाएगा। तो रहता है प्रेजेंट इंडेफिनिट है। He lives in a secluded place. Simple. यह जगह बहुत सुनसान है तो this place is very secluded. तो सिंपल से सेंटेंसेस होते हैं, हमें सुनसान वर्ड हार्ड लग सकता है, लेकिन ये भी अब आपके लिए इजी हो गया है, सिंपल। बस थोड़ी सी प्रैक्टिस हमें करनी होती है तो हम भी अच्छे से बोल सकते हैं। नेक्स्ट सेंटेंसेस का स्ट्रक्चर अगर देखें, मेरा पिज़्ज़ा खाने का मन कर रहा है, मेरा गाना खाने का, जैसे खाना कुछ भी हो सकता है, मेरा बर्गर खाने का मन कर रहा है, मेरा डोसा खाने का मन कर रहा है, कोई भी डिश हो सकती है। तो इस मन करने के लिए हम यूज़ करते हैं क्रेविंग का। जैसे मेरा पिज़्ज़ा खाने का मन कर रहा है, I am craving for having pizza. अब पिज़्ज़ा की जगह आप कोई भी यहाँ पर डिश जैसे मैंने बताया ले सकते हैं, बर्गर है, समोसा है, तो सेम तरीके से बनेंगे, बस हमारी जो डिश है वो ही चेंज होगी। जैसे मेरा बर्गर खाने का मन कर रहा है, I am craving for having for having burger. मेरा डोसा खाने का मन कर रहा है, I am craving for having dosa. सारे सेंटेंसेस जो हैं एक ही तरीके से बन जाएंगे। हालांकि इंडियन डिशेस में दाल सब्जी खाने वाले हैं तो सिंपल आप वो भी बोल सकते हैं, बर्गर भी इसी तरह से यूज़ किया जाएगा। नेक्स्ट सेंटेंसेस में देखिए, मुझे इसकी भनक, ये जो भनक वर्ड है ये भी सिंपली तरीके से बन जाते हैं जिसमें भनक आ रहा हो कि मुझे इसकी भनक तक नहीं लगी। इस तरह के सेंटेंसेस में हम यूज़ करते हैं I didn't even get the wind का, कि भनक नहीं लगी, तो गेट द विंड या इवन गेट द विंड का हम यूज़ करते हैं।
उसे इस मामले की भनक तक नहीं लगनी चाहिए। तो चाहिए के लिए शुड और नहीं है तो शुडंट या should not. She should not get the wind of this matter. Get the wind of this matter, इस मामले की भनक नहीं लगनी चाहिए। उसने अपने प्यार की भनक तक नहीं लगने दी। अब इस प्यार की जगह कोई भी बात हो सकती है जो छुपाना चाह रहे हैं तो उस बात को हम लिख देंगे, अदरवाइज़ प्यार है यहाँ पर तो he didn't even let the wind of his love. ये भी सिंपल हो, हो गया। His love की जगह कोई भी आपकी बात हो सकती है जिसे आप जो है भनक नहीं लगने देना चाह रहे हैं। अनदर सेंटेंसेस में देखेंगे, मेरे पास समय नहीं है, मेरे पास खाना खाने का समय नहीं है। समय नहीं है वाले के लिए हम जो यूज़ करते हैं I have no time to का। I have no to time to plus verb की फोर्थ फॉर्म का यूज़ यहाँ पर किया जाएगा। जैसे पहला सेंटेंस है मेरे पास समय नहीं है, तो ये तो सिंपल है, I have no time simply बन गया। मेरा पास, मेरे पास खाना खाने का समय नहीं है। अब खाना खाने का समय नहीं है तो वर्ब की फर्स्ट फॉर्म यहाँ पर यूज़ की जाएगी। I have not time to eat food. Eat की फर्ब जो है फर्स्ट फॉर्म यूज़ की गई है, बेस फॉर्म यूज़ की गई है, तो ईट फूड। मेरे पास बैठने का समय नहीं है। अब बैठने के लिए हम सिट का यूज़ करते हैं। I have no time to sit. अब बैठने के लिए सिंपल सिट यूज़ हो गया है। मेरे पास बाज़ार जाने का समय नहीं है, तो I have no time to go to market. बाज़ार जाने का समय नहीं है। मेरे पास तुमसे बात करने का समय नहीं है। I have no time to talk to you. ये भी हमारा इसी तरह से बन जाएगा। अदर जो यहाँ भी कुछ मुश्किल नहीं है।